तो गाइस 2022 में एक स्किल बहुत ही ज़्यादा हाइप क्रिएट करने वाला है, वो है Product Photography. वो कैसे, वो मैं अभी आपको बताऊंगा, बट उससे पहले मैं बताना चाहता हूं कि इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है FocoClipping.com ने। FocoClipping.com एक online AI based background removal tool है, जहां पे आप वन क्लिक में किसी भी इमेज का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो। और यहां पे सबसे अच्छी बात यह है कि यहां पे आप बल्क में बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो, एक साथ थर्टी इमेज का बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो और सब इमेज का आप हाई क्वालिटी फाइल एक्सपोर्ट कर सकते हो, जो कि हंड्रेड परसेंट फ्री है और काफ़ी ज़्यादा कूल है। और ये वेबसाइट उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो ECommerce बिजनेस में है या फोटो एडिटिंग करना चाहते हैं या फिर फ़ोन में ज़्यादातर काम करते हैं या फिर जिनको फोटोशॉप नहीं आता, उन लोगों के लिए काफ़ी कूल वेबसाइट है और काफ़ी फास्ट है। अगर फोटोशॉप आता भी है तब भी ये काफ़ी फास्ट है, क्योंकि ये वेबसाइट जो है एडवांस एआई में बना हुआ है, जहाँ पर आप सिंगल क्लिक में आप वहाँ से बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो और ये hundred percent completely free website है। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो फॉर एग्जांपल मान लो कि आपको अपने यूट्यूब थंबनेल बनाना है और आपके पास इमेज है, तो जस्ट आपको इमेज को यहाँ पे अपलोड करना है और अपलोड करने के बाद में ये जस्ट उस इमेज को प्रोसेस करेगा और प्रोसेस करने के बाद में आपको तुरंत आपको बैकग्राउंड यहाँ पे रिमूव होके आपकी चीज़ें यहाँ पे मिल जाएगी। जो जो आपको बैकग्राउंड में रिमूव होने वाली चीज़ थी वो यहाँ पे रिमूव होके मिल गई। अगर आप इसमें और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं कि अगर आपको इसको फिर से रिस्टोर करना है या कोई पार्ट आपको लग रहा है कि एक्स्ट्रा आ गया और उसको इरेज करना है तो आप वो भी आप यहाँ पे इरेज कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ यहाँ पे ऑप्शन है। बैकग्राउंड भी आप यहाँ पे लगा सकते हो अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा बैकग्राउंड चाहिए या जो आपको लग रहा है कि हाँ मुझे यहाँ से लगाना चाहिए, आप चीज़ों को यहाँ पे बैकग्राउंड भी आप यहाँ पे सेट कर सकते हो। प्लस आपको लगता है शैडो ऐड करना है तो आप यहाँ पे शैडो भी ऐड कर सकते हो। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो आप यहाँ पे FocoClipping.com के थ्रू आप कर सकते हो, वो भी ऑनलाइन। इसके लिए आपको किसी भी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं पड़ती है और ऑनलाइन चीज़ें में आप यहाँ पे बढ़िया चीज़ें बना सकते हो। ठीक है, अब हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि अभी Product Photography का हालात क्या है। तो अभी जो है Product Photography बहुत ही लो जा रहा है, कम जा रहा है, क्योंकि लोग खुद से ही शूट कर रहे हैं, आईफोन से अच्छी क्लिक कर रहे हैं। इसके पीछे का लॉजिक ये है कि उनको बस वाइट बैकग्राउंड में क्लिक करना होता है, इसके पीछे का कोई मतलब बस उनको वाइट बैकग्राउंड में क्लिक करना होता है, तो ज़्यादा कुछ करने की उनको जरूरत पड़ती नहीं है। ठीक है, बट जस्ट आप इमेजिन करो कि आगे क्या होने वाला है। अभी मार्केट में दो तीन प्लेयर है जो कि सारा प्रोडक्ट का गेम वो कर रहे हैं, मतलब कंट्रोल किया हुआ है, वो है आपका अमेजन और फ्लिपकार्ट, जहाँ पे वाइट बैकग्राउंड इमेज डालना कंपलसरी है। बट अभी मामला यहाँ पे चेंज हो रहा है। चेंज कैसे हो रहा है कि अब लोग अपनी खुद की वेबसाइट बना रहे हैं, खुद का ECommerce साइट बना रहे हैं। पहले वो अमेजॉन पे करते हैं, फिर वो खुद पे शिफ्ट हो जाते हैं। मतलब अमेजॉन के लिए भी यहाँ पे कंपटीशन बढ़ रहा है। इसके पीछे का ये सिंपल सा लॉजिक है। कुछ दिन लोग अमेजॉन पे चलाते हैं, फिर वहाँ पे इतनी कमीशन है कि अपना खुद का वेबसाइट लॉन्च कर लेते हैं और खुद की वेबसाइट पर उनको ज़्यादा सेल आती है। ये ये हंड्रेड परसेंट आप सबको पता है। ठीक, अब जब वो खुद की वेबसाइट बनाते हैं तो वहाँ पे वो वाइट बैकग्राउंड की इमेजेस नहीं डालते, क्योंकि वहाँ पे उनके पास फ्रीडम होता है क्रिएटिव इमेजेस डालने का, तो वहाँ पे वो क्रिएटिव इमेजेस डालते हैं।
और उसका सीधा कंपटीशन हो जाता है। ऐड तो सबका सेम ही है, अगर आप ECommerce ऐड चलाओगे या फेसबुक ऐड चलाओगे तो वही फेसबुक पे चलाएंगे, अमेजॉन भी फेसबुक पे चलाती है, और आपका अगर अपना Website है तो भी आप फेसबुक पे ही ऐड चलाओगे या गूगल पे ही ऐड चलाओगे। तो जिसकी इमेजेस ज़्यादा अच्छी होती है लोग वहाँ क्लिक करते हैं, ये सिंपल है, ये सब आपको पता ही है। अब क्या है कि अब क्या है कि सोचो जब अमेजॉन के पास का कंपटीशन बढ़ रहा है और चीज़ें अब लोग वैसे देख नहीं रहे हैं, अब क्या है कि लोग चीज़ों को एक्सपीरियंस करके खरीदते हैं, जो कि वाइट बैकग्राउंड पे पॉसिबल नहीं है। उसको रियल लाइफ एग्जांपल चाहिए कि भाई अगर आपको कोई होम डेकोर की चीज़ लेनी है या कुछ लेना है तो रियल लाइफ में वो कैसा लगेगा, आपके टेबल पर रखा हुआ कैसा लगेगा या आपके घर में रखा हुआ कैसा लगेगा, ये चीज़ें पॉसिबल है। ये और इस टाइप की इमेजेस अभी सिर्फ आप अपनी Website है तो वहाँ पर डाल सकते हो, बट आप अमेजॉन और फ्लिपकार्ट पर नहीं डाल सकते। ये सिंपल, वहाँ पर वाइट बैकग्राउंड की इमेजेस चाहिए होती है। लेकिन सोचो आगे क्या होने वाला है। अब क्या है कि अगर अमेजॉन और फ्लिपकार्ट ने बोल दिया कि हाँ अब आप यहाँ पे क्रिएटिव इमेजेस डाल सकते हो, तो यहाँ पे इमेज फोटोग्राफी में जो Product Photography में कंपटीशन आएगा, जो कि आना स्टार्ट हो चुका है। तब जो ओनर है, जो कंपनी के ब्रांड, जो ब्रांड चलाते हैं, वो खुद से शूट नहीं कर पाएंगे। अभी क्या है कि आपने आप चार्ट पेपर लगाया, वाइट बैकग्राउंड पर आप शूट करके आपने डाल दिया, ठीक है, लेकिन आने वाले टाइम में ऐसा नहीं होगा। आने वाले टाइम क्या, एक दो तीन चार महीने के अंदर ये आप सारी आपको चेंजेस दिखेगी कि Product Photography के अंदर काफ़ी सारी कूल चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो इसके लिए अभी हमें यहाँ से प्रिपेयर होना पड़ेगा, हमें क्रिएटिव होना पड़ेगा और हमें थोड़ा सा डिफरेंट टाइप की इमेजेस यहाँ पे क्लिक करनी स्टार्ट करनी पड़ेगी। और अगर आप ये अभी से करोगे तो आपका मार्केट बना रहेगा। तो पहला तो पहली चीज़ जो आपको देखने वाली क्या है कि अगर फ्लिपकार्ट ने या फिर अमेजन ने बोल दिया कि नहीं भाई आप क्रिएटिव इमेज डाल सकते हो, तो सोचो एक नया मार्केट यहाँ पे खड़ा हो जाएगा और एक जो ज़्यादा क्रिएटिव होंगे उनके पास ज़्यादा काम आएगा। ये तो सिंपल सी बात है। फिलहाल वाइट बैकग्राउंड चल रहा है तो फिलहाल इतना स्कोप आप लोगों को नहीं दिख रहा है, लेकिन आने वाले टाइम में आपको स्कोप बहुत ज़्यादा दिखेगा। Product Photography के साथ साथ प्रोडक्ट Videography में भी काफ़ी ज़्यादा स्कोप यहाँ पे दिखने वाला है, क्योंकि सेम चीज़ वहाँ भी होने वाला है। वहाँ भी वो जो आप स्लाइड शो में बना के डालते हो वो चीज़ आप यहाँ नहीं दिखने वाली, क्योंकि वहाँ भी एक एक लेवल अप जाना पड़ेगा। अगर आपको चीज़ें सेल करनी है तो आपका जो विजुअल कम्युनिकेशन है वो तगड़ा होना चाहिए, चाहे वो ग्राफिक डिज़ाइन हो, Product Photography हो, प्रोडक्ट Videography हो। तो ये चीज़ें यहाँ पे क्लियर है, ठीक है। ये तो ये था फर्स्ट पॉइंट। अगर अमेजॉन और फ्लिपकार्ट जैसे बड़े प्लेयर कुछ अपडेट करते हैं तो यहाँ पे एक नया मार्केट ऑफकोर्स ओपन होगा जिसमें आप लोगों का फायदा होगा, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट ये है कि जो eCommerce का जो ट्रेंड है ये काफ़ी ज़्यादा अप हुआ है। शॉपिफाई जैसी Website ने क्या किया, ईजी कर दिया है आपके आपको अपना स्टोर खोलने में। तो Product Photography वहाँ पे आप वाइट नहीं डालना चाहते, वहाँ पे क्या है कि लोगों को क्रिएटिव इमेज चाहिए, है ना। और क्रिएटिव इमेज बहुत ही कम लोग यहाँ पे शूट करते हैं। जो भी शूट करते हैं काफ़ी हाई एंड होते हैं, वो लाखों में चार्ज करते हैं सिंगल सिंगल इमेज का, क्योंकि उसके पास ब्रांड ही लग्जरी ब्रांड आते हैं, क्योंकि लग्जरी ब्रांड के पास ही वो बजट होता है कि उस लेवल की चीज़ें को हायर कर सके या उस लेवल के फोटोग्राफर को हायर कर सके। बट अभी वो चेंज हो रहा है। अभी क्या है कि अभी आपको कम बजट में उनको बढ़िया फोटोग्राफी चाहिए, क्योंकि हर ब्रांड लग्जरी नहीं होता और हर ब्रांड के पास इतना बजट नहीं होता। तो एक नया मार्केट ओपन हो रहा है जो कि आने वाले टाइम में और भी ज़्यादा ग्रो करेगा। तो आपको अभी से ही उस मार्केट में घुस जाना चाहिए जो आने वाले टाइम में ग्रो करने वाला है। ग्राफिक डिज़ाइन तो आपको आता ही है, आपको Product Photography में भी घुसना चाहिए, ना कि वाइट बैकग्राउंड बल्कि क्रिएटिव product photography में। 90% लोग फोटोशॉप से बना लेते हैं, लेकिन आने वाले टाइम में फोटोशॉप से नहीं बना पाओगे क्योंकि कंपटीशन तगड़ा होने वाला है, जहाँ पे आपको क्रिएटिविटी दिखानी ही पड़ेगी। तो मुझे लगता है कि 2022 के अंदर product photography और वीडियोग्राफी वाली जो ट्रेंड है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे से होगा। और अगर आप इस फील्ड में हो या जाना चाहते हो या आपका पैशन है तो ये सही टाइम है मार्केट में एंटर करने का और अपना नाम बनाने का। आपके पास इंस्टाग्राम है, आपके पास बहुत सारे ऐसे यूट्यूब है, यूट्यूब शॉर्ट है, वहाँ पे आप चीज़ें बना के दिखा सकते हो कि देखो हमने किस तरीके से हम product photography करते हैं और किसका क्या रिजल्ट है। बहुत सारे तरीके हैं अपने आप को मार्केट करने का। तो आई थिंक ये सही टाइम है। और अगर आप चाहते हो कि कुछ ऐसा करें जो कि नॉर्मली पॉसिबल नहीं है, तो वहाँ पे आपको FocoClipping.com हेल्प करेगा। यहाँ पे आप किसी भी इमेज का बैकग्राउंड क्विक एक क्लिक से हटा सकते हो और हाई क्वालिटी में एक्सपोर्ट करके वहाँ पे आप अपने हिसाब से आप बैकग्राउंड को यहाँ पे डाल सकते हो, जो कि काफ़ी कूल चीज़ है। ठीक है, तो अब हम मिलेंगे सीधा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।